भागलपुर के सुल्तानगंज से अगुवानी के बीच बन रहा पुल ताश के पत्तों की तरह धराशायी हो गया। उसके बाद से सियासत गर्म है, सरकार गर्म है और बनाने वाली कंपनी के खिलाफ एक नया अभियान शुरू हुआ है। काली सूची में डालने की तैयारी सरकार कर रही है, वहीं जनहित याचिका पटना के हाईकोर्ट में दायर किया गया है। आपको बता दें कि इस पूरे मामले में जो भागलपुर पुल हादसा हुआ है, उसमें एसपी सिंगला कंपनी ये पुल निर्माण कार्य कर रही थी, जिसे अब काली सूची में डालने के लिए सरकार अब तैयारी में जुटी है। आपको ये भी बता दें कि पटना हाईकोर्ट में जनहित याचिका दायर की गई है और इसके साथ ही पंद्रह दिन में मलबा हटाने का भी आदेश सरकार ने दिया है कि नदी में जो मलबा गिरा है उसको जल्द से जल्द हटाया जाए। एजेंसी को दोषी ठहराने की पूरी तरीके से तैयारी चल रही है, क्योंकि इस पूरे मामले में एसपी सिंगला जो एजेंसी है वो दोषी है और तकरीबन 600 करोड़ रुपए को रिस्क एंड कॉस्ट के तहत पथ निर्माण विभाग वसूलने की तैयारी में जुटी है। तो कुल मिलाकर कह सकते हैं कि जो सुल्तानगंज अगुवानी का पुल था वो गिरने के बाद अब एसपी सिंगला कहीं ना कहीं काली सूची में शामिल करने की तैयारी की जा रही है। और काली सूची के साथ साथ सरकार जिस तरीके से एक्शन में है, नीतीश कुमार ने साफ तौर पे कहा है कि पहले भी जब ये पुल गिरा था उस समय भी और उसके बाद जब ये पुल गिरा है तुरंत कठोर से कठोर कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया है। और आ, उसी दिन आपने देखा कि रात नौ बजे तेजस्वी यादव Bihar के उप मुख्यमंत्री इस पूरे मामले पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और उनके साथ इस विभाग के जो सेक्रेटरी है, सचिव है, वो प्रत्यय अमृत, वो प्रधान सचिव हैं और वो उनको ये जांच की जिम्मेवारी दी जाती है। हालांकि उनके जांच पर भी कई तरीके के आंच की संभावना उनके ही जेडीयू के विधायक ने लगाई है, लेकिन उतना अभी उस पर नहीं जाना है। जाना ये है कि आखिर ये पुल जब पहली बार गिरा तो आखिर सरकार ने उस उसी कंपनी को क्यों बनने दिया। दूसरी बात, उसके पैसे भी सैंक्शन हो गए। और दूसरी बात कि 1715 करोड़ की लागत का ये पुल जब फाइनली बनने की कगार पर था तो आखिर बनने से ठीक पहले, यानी कि उद्घाटन से ठीक पहले टूट जाना कहीं ना कहीं उसकी कार्यशैली को दर्शाता है। सवाल ये भी उठता है कि Bihar में कई अलग-अलग जगह, इवन की राजधानी पटना में भी जो लोहिया चक्र का काम चल रहा है वह भी काम एसपी सिंगला कंपनी कर रही है। तो सवाल यह है कि सरकार आखिर एसपी सिंगला कंपनी के प्रति इतने उदारवादी क्यों थी? 2005 से एसपी सिंगला काम कर रही है और उसकी कार्यशैली पर कई बार सवाल खड़े हुए। बात चाहे बीजेपी की हो, बात चाहे जेडीयू की हो, बात चाहे आरजेडी की हो, सरकार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हमेशा रहे हैं।
पथ निर्माण विभाग इतना बड़ा विभाग है और ऐसे में आम लोगों के लिए जो ये पुल बनने वाला है, आम लोगों की गाड़ी कमाई से जो बनने वाला पुल है, वो अगर ऐसे ताश के पत्तों की तरह धराशायी हो जाएगा तो जनहित याचिका स्वाभाविक है। ऐसे में पटना हाई कोर्ट इस पूरे मामले में क्या संज्ञान लेती है, क्या आदेश देती है, यह भी देखने वाली बात होगी। लेकिन अभी ये मामला शांत पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि ये जनता की गाढ़ी कमाई का पैसा था जो भागलपुर और खगड़िया, उत्तर Bihar और दक्षिण Bihar को जोड़ने वाला मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का ड्रीम प्रोजेक्ट वाला पुल था। और अगर आप अंदाजा लगाएं कि ड्रीम प्रोजेक्ट के पुल को इस तरीके से चंद सेकंड में पानी में बह जाए तो फिर उस पुल की कल्पना क्या करेंगे जो बहुत बड़े पैमाने पर बनता है। फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही। सहयोगी राजेश के साथ कुमार गौतम, न्यूज 22 को पटना।